नमस्त मित्रो मारी चैनल मा आपनू हर्दिक स्भागत छे मुठ्या, डोक्रा, हांडवो, पात्रा आप दा फरसान आपना दरिक गुजरातियों ना प्रिया छे तो आजे आपने परफेक्ट माप अने टिपस आथे दुदिना मुठ्या ने बुलावी देते वा एक दम सौफ्ट अने टेस्टी कोबीज ना मुठ्या बनावता शिक्कीचू आ मुठ्या जो तमें एक वार बनाऊ सो तो वारम वार बनाऊनों मन थाए तेवा स्वादिश बने छे तो वीडियो ने स्कीप कर्यावी ना एंड सुधी अवश्च जो जो अने रेसीपी पसंद आवे तो तेने लाइक कर जो, शेर कर जो अने चैनल पर पहली वाराव्या हो तो मारी चैनल ने सब्सक्राइब कर जो त्यारे आपने चार्थी पांच वेक्तिने नास्ता मां सहो करी शकाए तेटला मुठ्या बनावी शु तेना माटे में 300 ग्राम एक तम फ्रेश कोबीद दिदी शे तेनी बार नी बाजु जे चाड़ा पान होए तेने काड़ी औने मीडियम साइज मां समारी चौपर मां चौप करी लैशु तमे कोबीज ने छिनी ने पण उप्योग मां लैशको शो कोबीज अंदर थी कीडा वाड़ी के सडेली नह होए तेनु खास ज्यान राखू दूदी ना मुठ्या तो अवान नवार दरेकना गर्मा बंताज होई छे पन गणालोकोंने दूदी बिल्कुल नथी पावती तो तेवो ना माटे आएक बेश रेसिपी छे मारी चैनल पर में अलग-अलग प्रकार ना गुजराती मुठ्या नी रेसिपी पोस्ट करी छे जेना प्लेलिस नी लिंक उपर आई बटन पर अने वीडियो ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स मा आपी छे त्या आती तमें जोई शको छो जे समय तमारे मुठ्या बनावा होए ते समय ज कोबीज ने चौप करवी नईतर तेमा थी पाणी छूट से हवे चौप करेली कोबीज ने एक मोटा मिक्सिंग बावल मा काड़ी तेमा बदा मसाला उमेरीशू मसाला मा आपने एक चमची हरदर पावडर एक चमची अथ्वास्वाद मुझब लाल मर्चू पावडर औने बै चमची धानाजीरू पावडर उमेरीशू आपने लिला मर्चा आने आदूनी पेश्ट पण उमेरवानी छे एट्टे लाल मर्चु में थोड़ू उच्छु लिदू छे स्वाद प्रमाणे मीठू उमेरी शुँ, मीठू कोबीज अने लोटना भागनू अत्यारज उमेरी देवू तीखाश माटे 2 टेबल स्पून आदू मर्चा नी पेश्ट जो तमे लसन खाता हो तो एक चमची लसन नी पेश्ट पण उमेरी शको छो मुठ्या स्वाद माँ थोड़ा गर्चट्टा होए तोच ते सारा लागे छे एटले 34 चमची जेटली खांड उमेरी शु डाइबिटीस होए तेलोको खांड स्कीप करी शके छे अने खटाश माटे 2 टेबल स्पून मीडियम खाटू दैई उमेरी शु दैई उमेर वाथी पण मुठ्या सरस्वाफ बने शे एटले ते अवश्य उमेर वू मोण माटे 3 टेबल स्पून श्रिंग तेल उमेरी शु कोईपन गुजराती फटसान बनावती वक्ते जो तेमा श्रिंग तेलनों उप्योग करवामा आवे तो ते वदु स्वादिश बने शे जो मोण उमेरवामा कंजू साई करसो तो पन मुठ्या गड़े बाजे तेवा कड़क बन्षे एक चमची अजमो औने चप्टी जेटला खावाना सोडा उमेरी शु अजमो उमेरवाथी टेस्ट पन सारो आउसे औने डाईजेशन मा पन हेल्प मर्षे आ मुठ्या बनावती वक्ते आपने कोईपन प्रकार ना गरम मसाला नो उप्योग नहीं करिये गरमा जे रूटीन मसाला होए तेनो जो उप्योग करीने बनावी शु अवे बदाज मसाला ने कोबीज नी साथे सरकी इते मिक्स करी लेशु आपने दही पन उमेर्यू छे औने कोबीज माथी पन जे रस रहेलो होए ते सेपरेट थसे एटले तेमा अथीज मुठ्या नो लोट सरस बंदाई जशे बदाज मसाला कोबीज नी साथे मिक्स सवाना कारणे मिस्टर माथी पाणी छुट्यू छे इतले लोट मांती वक्ते आपने बिलकुल पाणी उमेर्यू नी जरू नई पड़े जो तमारे दुदीना मुठ्या बनावा होए तो पन आज मेथड फॉलो करवी तेमा एक कप एटले 1200 ग्राम जिटलो गउनो जीनो लोट उमेरी शू जे आपने रोटली बनावा माटे उप्योग में लेता होई ये छे अन्ने तेनी साथे एक कप मैं हांडवान लोट लिदो छे आ लोट में गरेज गंटी मा दाड़ी ने तयार करेओ छे जैनी रैसीपी लिंक उपर आई बटन पर आपी छे जो तमारी पासे हांडवान लोट ना होई तो तेनी जग्याए गउनो जाड़ो लोट जे आपने लाडवा के लापसी बनावा माटे उप्योग में लता होई ये छे अथवा तो जीनो रवो पनो मेरी शको छो पन हांडवान लोट माँ चोखा नी साथे अड़, तुवेर अने चणानी दाड़नों मिष्रण होवा थी मुठ्या वदू स्वादिश बनेशे हवे बनने प्रकार ना लोट ने मिष्रण नी साथे सरखी इते मिक्स करी अने मुठ्या वाड़ी शकाए ते वो मीडियम सौफ्ट लोट बांदी ने तयार करी शू मुठ्या नोलोट तयार करता पहला में डोकड्यामा पाणी बरी तेने पांच मिनीट माटे मीडियम फ्लेम पर प्री हिट करी राख्यू अतू पाणी सरकू उकळवा लागे एट्टे डाकन खोली आने डोकड्यानी प्लेट ने तेलती ग्रिस करी लेशू जेथी मुठ्याने स्टीम करती वक्ते ते प्लेट उपर चौटी न जाए। तमारी पाचे आर इतनू ढोकड्यू न होए तो मुठी कड़ाई मा थोड़ू पाणी बरी तेमा कांठलो औने प्लेट मोकी ने पण मुठ्याने स्टीम करी शको छो जुओ आपने बिलकुल पाणी उमेरावी ना आर इतनो मिडियम सॉफ्ट लोड तयार कर्यों छे। लोड जो तमारो कठण असे तो पन मुठ्या प्रमार मा चवड बन छे। जो तमे टोटल 300 ग्राम लोट लिदो होए तो तेमा बारो बार एटले के 300 ग्राम कोबी जुमेरवी तोज मुठ्या एकदम पोचा रू जेवा बन छे। आर इते टोटल आठ नंग मिडियम साइज ना मुठ्या वाड़ी इदाशे अवे डोकड यानू डाकन डाकी तेने 5 म मिनिट माटे हाई फ्लेम पर औने 25 मिनिट माटे मिडियम फ्लेम पर एम टोटल 30 मिनिट माटे स्टीम थवा देशू। मुठ्या ने 30 मिनिट सुधी स्टीम करया बाद डाकन खोली ने चेक करीशू। मुठ्या नी उपर एक चप्पू लगावू जो चप्पू आरीते साब बारावे तो समझ वू के ते सर्खा स्टीम थई गया छे। अने चपू पर लोट चौटे तो तेने फरीती ढाकन ढाकी ने 5 मिनिट माटे वधू स्टीम थवा देवा। हवे गैस नी फ्लेम बंद करीशू। मित्रो हवे जे स्टेप बताव छूते खास ज्यानमा राक्चो। गैस बंद करो पची मुठ्या सर्खा सीजी जाए, तेना माटे तेना उपर आरी ते कोटन दूपटो के कपडू ढाकी अने 5 मिनिट माटे ठरवा देशू। जो ठंडा थवा माटे तेने खुला मुकी राक्षो, तो मुठ्यानू जे बार नू पड़से, ते ड्राई थाई जसे, औने खाती वक्ते ते एटला सारा नही लागे। 15 मिट बार डोकड यानी उपर ढाकेलो दूपटो लई, मुठ्याने एक प्लेट माँ काडी लईशू। जे लोको डाईट करता होई, अथवा तो हेल्थ कॉंच्यस होई, तेओ आरीते स्टीम करेला मुठ्याने, वगार विना तेने एमने मच काचा शींग तेल साते खाई शकेशे। जो तमारे सांजे डिनर मां मुठ्याने सव करवा होई, तो बपोरे पन तमने आरीते तेने स्टीम करीने राकी शको उछो। स्टीम करेला मुठ्याने तम्हें ऐल टाइट कंटेनर मां एक थी बे दिवस मांटे फ्रीज मां पन स्टोर करी शको उचो। अवे कोबीज ना मुठ्याने आपने चप्पा वडे मीडियम साइज ना टुकडामा समारी लैशुू। मुठ्यानो लोड तैयार करती वक्ते, तेमा तमे तमारी पसंत प्रमाणे अलग-अलग प्रकार ना वेरियेशन पन करी शको छो। जेमके तमे कोबीज नी साथे तोड़ी पालक नी भाजी मिक्स करी ने पन बनावी शको छो। तेमा थोड़ो जुवान लोड पन उमेरी शको छो। आ एक ट्रेडिशनल वानगी शे एडले दरेक ना गरना रिवास प्रमाणे ते अलग-अलग रिते बनावाती होई शे। गणा लोको मुठ्यामा बाजरी नो लोट पन उमेरता होई शे। आरी ते आपने बदाज मुठ्याने समाली दा शे। मुठ्याने वगारवा माटे गैस पर एक कड़ाई मुकी तेमा त्रान टेबलस्पून जेतलू तेल लई तेने दीमी आचे गरम करीशू। पहला में जम जनाविव ते मुझब जो शींग तेल लेसो तो मुठ्या वदू स्वादिश बन से। तेल थोडू गरम थाए इटले तेमा बै नंग सुकालाल मल्चा उमेरीशू। अने तेनी साथे बै चमची जीनी राई उमेरीशू। मुठ्या डोकडा के पात्राने वगारती वक्ते फडसान वाडा जीनी राई इटले के खमणी राई नो उप्यो करता होई शे। पाचमची हिंग उमेरीशू। अने राई सरस तेल मा फूटे पची बाकी नी सामगरी एड करीशू। वगार करती वक्ते सफेद तल सवती छेल्ले उमेरवा काणके ते खुब जल्दी फूटवा लागे छे। साथी आंट डंग मिठार इम्राना पान उमेरीशू। जैनी फ्लेवर मुठ्यामा खुब सरसावेशू। आर इतनों वगार तेयार थाए एटले त्रण चमची सफेद तल उमेरी औने तेमा समारेला मुठ्या उमेरी वगार ने हडवा आथे मुठ्यानी साथे तावेथा वडे मिक्स करी लाइशू। मुठ्या बार थी थोड़ा क्रिस्पी होई तोज ते खावानी मज़ा आवेशे। इटले तेने बैथी त्रण मीट माटे स्लो टू मिडियम फ्लेम पर कुक करीशू। गणा लोकों ना मुठ्या स्टीम करया पची एकदम कड़क थी जाए छे। जो तमारा थी क्यारेक एउ थाए तो वगार मां 4 टेबल स्पून जेटलू पाणी उमेरवू पची मुठ्या ने वगारवा जैना थी मुठ्या मां मॉश्टर रह से औने ते खाती वक्ते आपनी साथे साथे तमें तैने केवी रिते बनावचो ते पन खुब जगत्यनू छे। मोटा बागना गुजराती गरों मां मुठ्या साजे डिनर मां बने चे औने वदारे बनावता होई तो सवारे ब्रेकफास्ट मां पन चाहा के दूस साथे खाता होई छे। गर्मा ना टॉमेटो केचप अने कोथमीर फुदिनानी ग्रीन चट्नी साथे सहो करया छे। तमें तैने मसाला वालू दूत के चाह साथे पांड सहो करी शको छो। तो फ्रेंड्स समय पांड आ रेसीपी गरे जरू ट्राय कर जो अने वीडियो पसंद आवी होई तो तैने लाइक कर जो शेर कर जो अने चैनल पर पहली वाराव्या हो तो मारी चैनल ने सब्सक्राइब करी बाजू मा आपेला बैल आइकोन पर क्लिक कर जो तो फरी थी मरीशू एक नवी रेसीपी साथे थैंक्स पॉर वाचिंग दिस वीडियो